प्रेश दलाओड आप सब को जय मसी की मैं परमेसर का धन्यवाद देता हूं आज की सुबह दिखाने के लिए एक और दिन परमेसर ने हम सब के जीवन में जोड़ दिया हम परमेसर को कोटी-कोटी धन्यवाद दे एक नया संदेश लेकर में आपका दोस्त पास्टा राजमे सी आपके समय को पस्तित हूं और आज का संदेश जो हो भी बहुत महत्तपून है और आज कुछ आज्याओं के विसमे में बताऊँगा क्योंकि पूरी बाइबल आज्याओं से भरी हुई है उत्पत्ति सिले के प्रकाशित वाके तक जब हम पढ़ते हैं पूरी बाइबल को तो सिर्फ दस आज्याओं ही नहीं हैं हमारे लिए बाइबल में लगबख 6468 आज्याओं है ज्यादा भी हो सकते हैं से कम भी हो सकते हैं लेकिन आठकल ये है कि 6468 आज्याओं बाइबल में पाई जाती है तो आज मैं आपको नितिवचन में दीगे च्छोटी च्छोटी भी दस बारा आज्यां को बताओंगा जिनका प्रतिफल बहुत बड़ा है छोटी छोटी सी आज्याओं है लेकिन बहुत महत्तवपूर्ण है अगर उनको हम पालंड करें आज्याकारिता में आये परमेशर के तो परमेसर क्या प्रतिफल हमको देगा आज वो हम देखेंगे और जो भी प्रतिफल परमेसर हमको इन आग्याओं के मानने से देता है उनकी हमें जरूरत भी है तो उन जरूतों को पूरा करने के लिए और परमेसर से प्रतिफल पाने के लिए आशिशित होने के लिए इन छो को तब हमने इस बात को देखा तब मैंने सोचा कि मैं इस पर वीडियो ज़रूर बनाऊंगा और ये बहुत ही महत्वपूर संदेश है इसे पूरा सुनिए शेयर भी कीजिए तक और भी लोग इन बातों को जान सकें टूपल्स में आज का सवाल है कि किस नभी को कवो ने आकर भोजन की खिलाया था किस नभी को भोजन कराया कवो ने जानते हैं तो कमेंट्स में लिख दीजिए नहीं तो डिस्क्रिप्शन में आपको सवाल का जबब मिल जाएगा मेरा चैनल है टूपल्स उसमें आपको इसका सवाल मिलेगा उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में उसे क् किजिए और जान लीजिए किस नभी को कवो ने खाना खिलाया प्लेज दे लौड मैं आपसे फिर गुजारिस करता हूँ कि हमारा जो ड्रीम है मेरा जो ड्रीम है जो दर्शन दिया है परमेस्टर ने एक हास्पिटल को बनाने का तो उसके लिए मैं आपसे पुजारिस करता हूँ कि हमें जमीन की जरूरत है उसमें आप क्या कर सकते हैं हमारे साथ हेल्प और उसके लिए हमें धनकी भी जरूरत पड़ेगी तो अगर आपके मन में परमेस्टर डालता है कुछ तो जरूर मुसे बाचित कीजिए ये मेरे नमबर है वाटसट अप नमबर है गूगल नमबर है गूगल पय नमबर है तो अगर आपके मन में परमेस्टर कुछ डालता है तो जरूर आगये क्योंकि बहुत जल्दी हमने इस पास्तरी में तो आप जरूर इसमें भाग लीजे और परमेसर के काम को आगे बढ़ाने में हमारी मदद कीजे ज़िए आप मेरी मिनिश्टी के लिए या चैनल की ग्रोथ के लिए भी कुछ हैल्प करना चाहते हैं तो मैं आपका स्वागत करता हूँ प्रेज देरो एक मिने बाद देता हूँ आज के सुबह दिखाने के लिए प्र defense करता हूँ «आज के वचन को भी शेर करने मेरी मदब साहता कर », मेरी होटों को डिल दिमा को ठ्यूकर Blas propose me flowing true । मिरी आतमा और मिरा श्री तेरही कभजे मेरा है ताक कि भूलने वाला मनुष şνहिं की तेरा आत् करता कि जो वचन का बीज बया जाता है वो फलबंत हो और वो तीस साटनी सौ गुना हज़ारों गुना फल ले कराए प्रभू जितने भी लोग इस वचन को देख रहे हैं सुन रहे हैं सब पर मैं तेरी आशिश बोलता हूं प्रभू हरे को आशिशित कर दुख बिमारी चिंदा परिशानिया दूर कर मेरे प्रभू अपने बच्चों के चीवन में अद्बूदर बड़े काम कर आश्चेर कर मेरे प्रभू समस्याएं दूर कर कर दे दूर कर नशा दूर कर बांचबन दूर कर मेरे प्रभू जी और लड़ाई जगड़े तफर के मन मुटाव हर एक घर से दूर कर दे मेरे प्रभू तलाक की समस्याओं को दूर कर दे मेरे प्रमेसर और जो लोग खो गए हैं उन्हें अपने निगरानी में वापस घर ले करा ताकि प्रभू जो उन घरों में आनंद मनाया जाए मैं धिन्यवा देता हूं प्रभू तो ने मेरी प्रात्ना को सुन लिया प्रभू येश्यू के नाम से मांगते हैं आमेन प्रेज दरौर तो आई आज के संदेश को शुरू करेंगे संदेश है कि बाइबल की छोटी आग्याएं और बड़े फल बाइबल की छोटी आग्याएं और बड़े फल तो छोटी आग्याएं क्या है ये छोटी आग्याएं जो है वो है निती वचन में तीन अध्याएं में जब हम पढ़ते हैं एक से दस पत तक तो वहाँ पर कुछ आग्याएं दी गए हैं चुटी सी आग्याएं है और हम जानते हैं कि येशु मसी ने भी कहा कि जो छोटी सी छोटी आग्याओं का पालन करता है वही परमेसर के राज्ये के योग्य होगा तो आईए हम देखेंगे नीती वचन तीन अध्याएं और इसके पहले पत से हम पढ़ेंगे कि वहाँ पर क्य बाएंगे हम नित्य वचन एक तीन अध्याएं एक से दस पत तक इसी में बारएं चुटी आग्या हैं और इसी में 9 बड़े फल परमेसर हमको देने जा रहा है जब हमें इन बाल है आग्याओं को मानेंगे इनका पालन करेंगे तब परमेसर हमें नौ फ़लों से भर देगा हम पर आशशित हाथ रखेगा और हमारे जीवन में बड़े काम करेगा ये वो आत्मिक फ़लों की बात नहीं कर रहा हूं मैं जो गलातियों के पुस्तक में लिख है हे मेरे पुत्र मेरी शिक्षा को ना भूलना ये एक आग्या है पहली आग्या ये है कि हे मेरे पुत्र मेरी शिक्षा को ना भूलना ये पहली नित्ति वच्चन तीन अध्याए और उसके पहले पत की पहली आग्या है ये एक से दस तक हम पर रहा है ध्यान से सुनिएगा ये पहली आग्या है दूसरी आग्या है अपने हिर्दे में मेरी आग्याओं को रखे रहना ये परमेसर की आग्या है लिखा है कि मेरी सिक्षा को नहीं भूलना जैसे हम फिल्मों को याद रखते हैं फिल्मी गानों को याद रखते हैं दोस्तों को याद रखते हैं बहुत सा हमें जो सिक्षा देता है वो हमारी बुराई के लिए देता है ताकि हम गलत संगती में जाएं गलत बातों में फस जाएं और हम बिनास की और अगरिसर हों सेतान भी हमें ऐसी सिक्षा देता है तो लिखा है मेरे पुत्रों मेरी सिक्षा को ना भूलना पहली बात दूसरी जो दूसरी जो अग्याव है, अपने हिर्दे में मेरी आग्याव को रखे रहना, यह नहीं कि सुना और भूल गए, रखे रहने का मतलब है, इसको भी याद रखना है, हिर्दे में रखे रहना है, इसे निकालना नहीं है हिर्दे में से, जो अग्याव परमेसर की हैं, अपने हिर मेरी आज्याओं को रखे रहना हम रखे रहें अब परमेसर की आज्याओं को क्योंकि परमेसर की आज्याओं हमें पवित्र बनाती हैं परमेसर की आज्याओं हमें स्मृध्ध बनाती हैं भला चंगा रखती हैं और हमें एक अच्छा जीवन देती हैं अब देखिए इसका फल क्या दिया है क्योंकि ऐसा करने से तेरी आयू बढ़ेगी क्योंसा करने से मेरी शिक्षा को ना भूलना और अपने हिर्दे में मेरी आग्याओं को रखे रहना ये दो आग्याओं भी मैंने बता है अभी दस बाती हैं उसका दो आग्याओं का फल देखे क्या है क्योंकि ऐसा करने से तेरी आयू बढ़ेगी पहली बात और तू अधिक कुशल से रहेगा कौन नहीं चाहता कि हमारी आयू बढ़े और कौन नहीं चाहता कि हम अधिक कुशल से रहे कौन नहीं चाहता सब चाहते हैं सब चाहते हैं अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी आईउ बढ़े अगर आप भी चाहते हैं कि अधिक कुशल से रहे तो कमेंट्स में लिख दीजिए कि हाँ मैं भी चाहता हूँ मैं भी चाहती हूँ कि मैं अधिक कुशल से रहूँ में लंबा जीवन पाऊं दो काम करने हुगे इसके लिए जैसे के पहले पद में लिखा है मेरी शिक्षा को ना भूलना और अपने हिर्दे में मेरी आग्याओं को रखे रहना ये दो बातें ये दो आग्याओं हमें दो फल देती हैं वो कौन से फल है क्योंकि ऐसा करने से ते सच्चाई तुस्से अलग ना होने पाएं ये भी एक आग्या है कि करपा और सच्चाई तुस्से अलग ना होने पाएं हम करपाल बने रहें दूसरों पर और सच्चाई में अपने जीवन को वेतित करें जूट की और अगर सर ना हो जूट हम से दूर रहें जूटों से हम मुझे जूटी बाते ना निकले हम वाइदे करें तो पक्के वाइदे करें जूट किसी से भी ना बोले तो लिखा है किर्पा और सच्चाई तुसे अलग न हुने पाएं वरन उनको अपने गले का हार बनाना ये चौथी आग्या है तीसरी आग्या कौन सी है कर्पा और सच्चाई तुसे अलग न हुने पाए चौथी आग्या है वरन उनको अपने गले का हार बनाना और पांच वी आग्या है और अपने हिर्दे रुपी पटिया पर लिखे रहना ये लिखे रहने का मतलब है ये मिटे नहीं, ये हमारी हिर्दे में लिखी रही ये बाते हैं, किर्पार सचाईत उससे अलग ना होने पाए, वरन उनको अपने गले का हार बनाना और अपने हिर्दे रुपी पढ़िया पर लिखे रहे था, तीन आग्या यहां पर है, दो मैने पहले पढ़ दे पहले पद होगा, इन तीन आग्याओं के दो फ़ल परमेसर हम को दे रहा है, और वो क्या है, कि तु मनसे परमेसर और मनसे दोनों का अनुगरह पाएगा, मनसे भी हम पर अनुगरह इत रहेंगे, और परमेसर भी हम पर अनुगरह पर अनुगरह करता रहेगा, कब जब हम इन तीन बात का हार बनाना और अपने हिर्दे रुपी पटिया पर लिखना ये तीन बाते दो मैंने पहले पद में पढ़ें तीन मैंने तीसरे पद में पढ़ें अब पांच्वे पद में देखिए कुछ और हैं पांच्वे पद में लिखा है कि तू अपनी समझ का सहरा ना लेना दोस्तो जब हम अपनी समझ का सहरा लेते हैं तो जरूरी नहीं कि हम सकस्स हों जरूरी नहीं कि हम काम्याब हो जाएं या भाला ही हो हमारे साथ ऐसा नहीं है यहाँ पर लिखा है कि तु अपनी समझ का सहरा ना लेना वरन समपून मन से यहवा पर भरोसा रखना यानि पूरे मन से अधूरे मन से पर भरोसा रखते हैं और फिर उसका फल उनको नहीं मिलता और फिर वो यहीं कहते हैं कि हमारी प्रातना तो पर मेंसर सुनता है नहीं दोस्तों जब तक हम समपून मन से पर मेंसर के अपर भरोसा नहीं रखेंगे हमारी प्रातना यह नहीं सुनी जाएंगी हमें समपून मन से यहवा के पास आना है हमें संपूर्ण मन से यहवा से बिंती करनी है जब हम निती बचन पढ़ते हैं 119 अध्याए और उसका दूसरा पद तो यहाँ पर लिखा क्या ही धन्यवे जो उसकी चितौनियों को मानते हैं और पूर्ण मन से उसके पास आते हैं अधूरे मन से नहीं पूर्ण मन से पूरे मन से हमें परमिसर के पास आने की जरूरत है किसी के बढ़न में नहीं किसी के बोज में नहीं किसी के दबाव में नहीं कि पास्टर जी ने बोला है तो चलो चर्ट चलते हैं पास्टर जी ने बोला है यहवा पर भरोसा रखना और आगे एक और आग्या लिखी है उसी को समंद करके अपने सब काम करना उसी को याद करके अपने सब काम करना जब भी हम बाहर निकलते हैं कई शौपिंग पर जा रहे हैं घूमने जा रहे हैं कहीं रिस्तेदारों के हाँ जा रहे हैं जॉब पर जा रहे हैं या अपनी वैवसाई में अपनी फैक्टरी में जा रहे हैं या ओफिस जा रहे हैं हम प्रात ना करना ना भूले घर से निकलते समय प्रात ना करें घर में आने के बाद भी भरमेसर को धन्यवाद दे कि भरमेसर अपने टेरा मार्ग तो स्यतान का होता है, परमेसर सीधा मार्ग हमारे लिए निकालेगा और हमें सम्थर रास्ते पर लेकर चलेगा, तीन काम करने हैं, पहला काम क्या है, तू अपनी समझ का सहरा ना लेना, बरन संपून मन्से ही होगा पर भरोसा रखना, उसी को समंढ करके सब काम करना है, सब काम करने, एक दो नहीं करने, कुछ छोड़ नहीं देने, कुछ बाकी नहीं रखने, सारे कामों की शुरुआत हमें परमेसर को धन्यवाद दे करनी चाहिए, चाहिए हम मकान बना रहे हों, चाहिए हम फैक्टरी लगा रहे हों, चाहिए हम नया वैवसाय सुरू कर रहे हों, हम दुकान खोल रहे हों, कोई या हमने कोई वाहन लिया हो, विकल लिया हो, कोई स्कूर्टी लिया हो, कार लिया हो, कुछ भी हमने खरीदा हो, हम पहले परातन करें उसी को समन करके अपने सब काम करें और लिखा अपनी दृष्टी में बुध्धी मान नहुना सॉरी उसी को समन करके अपने सब काम करना तब वो तेरे लिए सीधा मार निकालेगा ये छे पदमे मैंने पड़ा है अब देखते हैं साथ पद में कुछ और आग्याएं हैं अपनी दृष्टी में बुद्धी मानना होना पहली बात यहवा का भाय मानना दूसरी बात और बुराई से अलग रहना तीसरी बात यह तीन आग्याएं फिर से दी हैं इसमें सुलमान ने वो कहता है कि अपनी दृष्टी में बुद्धी मा की रचना की है तो यह लिखा कि अपनी दृष्टे में बुद्धी मान नहीं हो ना कि मैं बहुत बुद्धी मान हूं मैं बहुत समझदार हूं मुझसे ज़्यादा वचन कोई नहीं जानता मुझसे ज़्यादा बड़ा कोई नहीं है मुझसे ज़्यादा पैसे वाला कोई नह मतलब अपने दृष्टी में बुद्धिमान बनने की जरुरत नहीं हमको यहां पर यह आग्या परमेसर ने हमको दी है और आगे लिखा है यहवा का भाए मानना क्योंकि यहवा का भाए जब हम मानते हैं तो लिखा है यहवा का भाए मनुस्य को बुराई से दूर रखता है तो जब हम परमेसर का भाए माननेंगे यहवा का भाए माननेंगे तो हम बुराई से दूर रहेंगे और तीसरी आग्या लिखिया है बुराई से अलग रहना बुराई से अलग रहना है बुराई कौन है बुरे लोग बुरी संगती, बुरे विचार, हर एक बुरी बात जो हमें बुराई की और खींच कर लेकर जाती है हमें उन से अलग रहने की आग्या दिये गई है तीन आग्या है यहापर दिये हैं दोस्तो ध्यान से सुनिये, अपने दिरिष्टे में बुद्धी मानना होना यहवा का भाय मानना, तीसरी आग्या बुराई से अलग रहना अब इसका फ्ल देखे क्या है, इसका फ्ल है इसका फ्ल है, ऐसा करने से तेरा शरीर भला चंगा रहेगा और तेरी हड़ियां भी पुष्ट रहेंगे तेरी हड्डिया भी पुष्ट रहेंगे यह इसका प्रतिफल है यह आग्याओं का प्रतिफल है जो आग्या पर मिस्टर हमको इस वचन में दे रहा है उसके साथ-साथ हमें बता भी रहा है कि अगर ऐसा करोगे तो मैं ऐसा करूँगा तुम्हारे साथ साफ लिखा है यहाँ पर एक से दस पत तक जब पढ़ते हैं तो साफ रिति से लिखा है कि ऐसा करो तो मैं भी ऐसा तुम्हारे साथ करूँगा लिखा है ऐसा करने से तेरा शरीर भला चंगा और तेरी हड्डियां पुष्ट रहेंगी ताकतवर रहेंगी खड़ी नहीं टूटेगी हम भले चंगे रहेंगे और क्या होगा हम ऐसी परस्तिती में परमेसर की महिमा करेंगे नौ पद में देखते हैं और आग्या है अपनी संपत्ती के द्वारा और अपनी भूमी की पहली उपज दे दे कर यहवा की प्रतिष्ठा करना दान दक्षिना करके दस्तमान दे कर परमेसर की प्रतिष्ठा करनी है लिखाए अपनी संपत्ती के द्वारा अपनी भूमी की पहली उपचे दे दे कर यह नहीं लिखाए दे कर एक बार नहीं बार बार हमें परमेसर के भवन में उसके लिए दान को लेकर आना क्योंकि हम जब पढ़ते हैं लुका छे अध्याए और उसके 38 पद में तो देखिए वहाँ पर क्या लिखा है यह लिखा है कि दिया करो तो तुम्हीं भी दिया जाएगा लोग पूरा नाप दबा दबा कर और हिला हिला कर और उभरता हुआ तुम्हारी गोद में डालेंगे क्योंकि जिस नाप से तुम नापते हो उसी से तुम्हारे लिए नापा जाएगा तो लिखा है निती वचन में जब हम वापस आते तीन अध्या के नौ पद में तो यह लिखा है कि अपनी संपत्ति के दौारा और अपनी भूमी की पहली उपच दे दे कर यहवा की परतिष्ठा करना इस प्रकार तेरे खते भरे पूरे रहेंगे और तेरे रस कुंडों में नया दाखमदू उमंडता रहेगा यह अग्याए और उसके साथ प्रतिफल परमेसर साथ साथ बताता चला गया है जब हम अपनी संपत्ति के दौारा और अपनी भूमी की पहली उपच दे दे कर परमेसर की परतिष्ठा करेंगे उससे उचे पर उठाएंगे तब परमेसर क्या करेगा हमारे खत्तों को भरा पूरा रखेगा कत्ते मतलब हम जहां पर भी अपना धन रखते हैं जहां पर भी हम अपनी आशिशित चीज़े रखते हैं वहां पर भरे पूरे रहेंगे कभी भी हम खाली नहीं रहेंगे, यहाँ पर लिखा है कि इस प्रकार तेरे खते भरे पुरे और तेरे रसकुंडों से नया दाखमदू उमड़ता रहेगा, मतलब हमारी जो रसकुंड है, यानि कि हमारी जो व्यवसाय है, हमारी जॉब है, हमारी जो काम है, जहां से हम धन अर जित करते हैं, वो उमडते रहेंगे, वो उमडते रहेंगे, कभी भी नहीं ऐसा रहेंगे, कई इतना कमाते हैं, और पता नहीं कहा चला जाता है पैसा, ऐसा नहीं होगा, और क्या होगा, परमिसर उसमें और बड़ाता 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 चला जाएगा, यह कब होगा, तूसरी आगया है और तीस्रे पद में लिखा है किरपर सचाई sessions से अलग ना होने पाई यह तीसरी आगया है वरन उनको अपने गले का हार बनाना और अपने हृद़े रुपी पटिया पर लिखना पाच्वे पद में लिखा है तू अपनी समझ का सहरा ना लेना वरन समपून से यहुआ पर भरोसा रखना, उसी को सिमन करके अपने सब काम करना, और आथवे पद में लिखा है, 7 पद में, अपनी दृष्टी में बुद्धी मानना होना, यहुआ का भाय मानना, बुराई से अलग रहना, और 9 पद में लिखा है कि अपनी संपत्ति के दौरा और अपनी भूमी की पहली उपच्प, दे दे कर यह भा की परतिष्ठा करना, ये 12 छूटी-छूटी आग्याय हैं, दोस्तों आप पढ़ सकते हैं 12 आग्याय हैं, इनके परतीफल परमेशर ने 9 परतीफल हमको दिया हैं, बड़े बड़े, वो क्या है मैं पढ़ देता हूँ दूसरे पद में लिखा है क्योंकि ऐसा करने से तेरी आयू बढ़ेगी और तू अधिक कुशल से रहेगा चार पद में लिखा है और तू परमेसर और मनुसे दोनों का अनुगर है पाएगा तू अती बुद्धिमान होगा छे पद में लिखा है तब वह तेरे लिए सीधा मार्ग निकालेगा आठ पद में लिखा है ऐसा करने से तेरा शेरी भला चंगा और तेरी हड़ियां पुष्ट रहेंगी और दस पद में लिखा है इस परकार तेरे खते बरे पूरे रहेंगे और तेरे रसकुंडों में से नय आशीशों से हमें भर देगा ये नौ जो आशीशे है परमेसर की नौ जो फल है प्रतिफल है वो परमेसर हम को दे देगा शर्त यह जा कि हम उसकी आग्याओं का पालन करें जो निती और चन तीन अधिया एक से दस तक हमने पड़ी है परमेसर इन बचनों के दारा हम सब को आशीदे यदि आज आज आपने कुछ नया सीखा है तो कमेंस में जरूर लिखेगा और बताइए कि आपने आज क्या नया सीखा यदि आप भी आपके मन में ऐसी बाते आ रही है तो जरूर लिखेगा और इस बचन को शेर कीजिए ताकि और भी लोग इन बातों को जान सके प्रेज दा लॉड टूपल्स मेरा दूसरा चैनल है उसमें आज का सवाल है कि किस नभी को कवो ने भोजन कर आया था जानते हैं तो कमेंट्स में लिख दीजिए नहीं तो डिस्क्रिस्टन में आपको टूपल्स काये के लिंक मिलेगा उसे किलिक किजिए और वहाँ पर आपको इस सवाल का जवाब मिल जाएगा मैं आपसे गुजारिस करता हूँ मेरे इन चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को दबाईए ताकि नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचे नया वीडियो नहीं जानकारी बिना वेवधान के आपके पास पहुँचे मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और कमेंट्स तो अपना करमसे जरूर बाचित कीजिए यह मेरे नमबर है मैं फिर से आपसे गुजारिस करता हूँ दोस्तों क्योंकि दर्शन जो है वो पूरा जरूर होगा क्योंकि बहुत सारी लोग जो हैं जो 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 जोड़ गए हैं मेरे साथ और वो प्रातना कर रहे हैं सबी प्रातना युद्धा इस विसे में प्रातना में लगे हैं आप भी प्रातना कीजे और यदि परमसर आपके मन में कुछ डालता है तो जरूर आ गया यह ताकि हम जल्दी से जल्दी स्कारे को शुरू कर सके हैं यदि आप मेरे चैनल के लिए और मेरे मिनिश्टी के ग्रोग के लिए अगर कुछ हेल्प करना चाहते तो उसके लिए भी मैं आपका स्वागत करता हूँ पर बेसर इसके एवज में आपको अंगिनत आशिशित करेगा प्रेज दर लॉड आज के लिए बस इतना है फिर मिलुगा एक नए संदेश के साथ एक नया वीडियो लेकर तब तक के लिए मुझे जाज़त दीजे लेकिन अपना और अपनों का ख्याल रखे और याद रखे यह छोटी छोटी सी जो आग्याएं है यह हमारे लिए बहुत महत्यपूर्ण है क्योंकि इन्हें के द्वारा हमें बड़े बड़े प्रतिफल बड़े इनाम परमेसर देता है प्रेज दर लॉड परमेसर आट पुआशिश दे